Amitabh bachchan की बहुप्रतीक्षित फिल्म jhund की रिलीज डेट आखिरकार ऐलान हो गया है। jhund अगले महीने के चार तारीख यानी कि चार मार्च 2022 को देश के सारे सिनेमाघरों में रिलीज़ होने जा रही है। jhund एक स्पोर्ट्स ड्रामा मूवी है। कोविड 19 के कारण और बाद में कोर्ट कचहरी के विवादों में उलझ जाने के वजह से कई बार इस फिल्म के निर्माताओं ने फिल्म की रिलीज़ की डेट को रद्द कर दिया था, लेकिन अब आखिरकार अमिताभ बच्चन के फैंस का इंतज़ार खत्म हो गया है। अमिताभ बच्चन अभिनीत इस फिल्म की रिलीज़ पर रंगा रेड्डी जिले के कुटकपल्ली कोर्ट ने रोक लगा दिया था। फिल्म पर कॉपीराइट उल्लंघन करने का आरोप आया था। कोर्ट ने कहा था कि इस फिल्म को किसी भी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर भी दिखाया नहीं जा सकता है। ये मुकदमा हैदराबाद के स्वतंत्र फिल्म निर्माता नंदी चिन्नी कुमार द्वारा मियापुर तेलंगाना में अतिरिक्त जिला न्यायाधीश रंगा रेड्डी की अदालत में दायर किया गया था। उन्होंने फिल्म को लेकर कॉपीराइट उल्लंघन का आरोप लगाया था, जिस पर फैसला सुनाते हुए कोर्ट ने इस पर प्रतिबंध लगा दिया। इस फिल्म का निर्माण T Series, Tandav films entertainment और आठपथ के बैनर तले किया गया है। दरअसल फिल्म jhund की कहानी स्लैम सॉकर फाउंडेशन के संस्थापक और कोच विजय वर्से की कहानी पर आधारित है। वो अखिलेश पॉल के कोच भी थे, जो स्लैम सॉकर बने थे। विजय की कहानी अखिलेश पॉल के बिना संभव ही नहीं है और इसके राइट्स नंदी चिन्नी कुमार के पास है। नंदी के मुताबिक उन्होंने साल 2017 में एक स्लैम सॉकर खिलाड़ी अखिलेश पॉल के जीवन पर फिल्म बनाने का अधिकार या स्वत्व खरीदा था। अखिलेश नागपुर की एक बस्ती में पैदा हुए थे और नशे के आदी थे, लेकिन उनकी फुटबॉल में काफ़ी दिलचस्पी थी। अपने मेहनत और जुनून के बल पर वो होमलेस वर्ल्ड कप में भारत के कप्तान बने। फिल्म jhund मराठी फिल्म के जाने माने निर्देशक नागराज पोपटराव मंजुले के हिंदी निर्देशन की दूसरी फिल्म है। उन्हें मराठी ब्लॉकबस्टर फिल्म सैराट और फैंड्री के लिए जाना जाता है। फिल्म jhund का टीजर में बिग बी अपने झुंड के साथ दमदार लुक में नजर आए हैं। फिल्म के टीजर में अमिताभ बच्चे की मंडली के साथ दिखाई दे रहे हैं। इसमें अमिताभ के अलावा रिंकू राजगुरु जैसे कुछ यंगस्टर नजर आएंगे। अमिताभ बच्चन ने फिल्म के नया पोस्टर साझा करते हुए सोशल मीडिया पर कहा, इस टोली से मुकाबला करने के लिए रहो तैयार, हमारी टीम आ रही है। jhund आपके नज़दीकी सिनेमाघरों में रिलीज होगी।